दोस्तों नमस्कार, हमारे APA palm analysis चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम जीवन रेखा पर चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। आज हम बात करेंगे छोटी जीवन रेखा के बारे में। जी हाँ, अगर किसी व्यक्ति के हाथ में जीवन रेखा छोटी हो तो क्या ऐसे व्यक्ति की आयु भी छोटी होगी? ये सोचने वाली बात है। तो आइए इस विषय को इस वीडियो के माध्यम से समझाने के प्रयास करते हैं। तो चलिए चर्चा को शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, हाथ की ये वाला रेखा होती है जीवन रेखा। जीवन रेखा अगर किसी के हाथ में कलाई पर बनी ये जो मणिबंध की रेखा है, होती है, यहाँ पर पहुँचे तो ऐसे व्यक्ति की आयु सौ वर्ष की मानी जाती है। तो एक अनुमान के मुताबिक जीवन रेखा की इस वाले हिस्से को हम पचास वर्ष के आयु मान के चलते हैं। तो अगर किसी के हाथ में जीवन रेखा यहाँ तक आए या इससे भी छोटा हो तो क्या ऐसे व्यक्ति की आयु पचास वर्ष या इससे भी कम होगी? मान लेते हैं अगर किसी के हाथ में जीवन रेखा बस यहाँ तक हो, सिर्फ यहाँ तक बने, तो क्या ऐसे व्यक्ति की आयु पचास वर्ष या इससे भी कम रह जाएगी? तो इस विषय में आपको किन किन चीज़ों पर ध्यान देना है, तो आइए इस विषय में सबसे पहले बात करते हैं। ऐसे स्थिति में आपको दोनों हाथों की जीवन रेखा की लंबाई को देखना है। अगर एक हाथ में जीवन रेखा छोटी हो और दूसरी हाथ में जीवन रेखा पूर्ण लंबाई में हो लेकिन बिल्कुल निर्दोष हो, तो ऐसी स्थिति में एक हाथ में छोटी जीवन रेखा रहने के बावजूद भी व्यक्ति की आयु लंबी हो सकता है, व्यक्ति लंबी आयु तक जी सकता है। लेकिन अगर दोनों हाथों में जीवन रेखा छोटी हो तो आपको ये देखना है कि छोटी जीवन रेखा के साथ चलने वाली कोई और एक रेखा जो जीवन रेखा के अंदर के एरिया में हो, तो इस प्रकार के कोई रेखा यहाँ पर होने पर यह व्यक्ति की जीवनी शक्ति को बढ़ाता है और व्यक्ति की लंबी आयु तक जीने में सहायक माना जाता है। तो ऐसे स्थिति में भी व्यक्ति की आयु लंबी होते हुए देखा जाता है। अब अगर ऐसा भी ना हो, सिर्फ जीवन रेखा छोटी हो, सिर्फ इस प्रकार का जीवन रेखा हो, एक छोटी जीवन रेखा हो, लेकिन हाथ की इस जगह से ऐसी एक रेखा आकर जीवन रेखा से ऊपर बनने वाली जो मस्तिष्क रेखा होती है, यहाँ पर आके जा, यहाँ पर जाकर मिल जाए तो भी ऐसे व्यक्ति की आयु में कमी नहीं होता, पर रेखा यहीं से होना चाहिए, चंद्र पर्वत से नहीं, और मस्तिष्क रेखा में जाकर रुकना चाहिए। अगर मस्तिष्क रेखा में जाकर ना भी रुके, कुछ इस प्रकार के बन जाए, जैसे मस्तिष्क रेखा है, जैसे मस्तिष्क रेखा है, और ये रेखा इस प्रकार के बन जाए जो मस्तिष्क रेखा में भी ना मिले, लेकिन ये जो छोटी जीवन रेखा है इसको ढकना चाहिए, इससे थोड़ा ऊपर होना चाहिए, तो भी ऐसे व्यक्ति की आयु लंबी होते हुए देखा जाता है। लेकिन अब अगर इस प्रकार के कोई भी रेखा का सपोर्ट ना हो और जीवन रेखा छोटी हो, तब भी 100% गारंटी के साथ ये कहा नहीं जा सकता कि ऐसे व्यक्ति की आयु छोटी होगी। जब कोई गहरी जीवन रेखा अचानक से समाप्त होती है तो उस रेखा का पूर्ण उभर आने का संभावनाएं सदैव बना रहती है। और अगर हाथ की अंगूठा मजबूत हो तो जीवन रेखा छोटी होने के बाद भी जीवन रेखा जिस आयु तक बनी हुई रहती है उस आयु से ज़्यादा आयु तक व्यक्ति जी सकता है, ये भी संभावनाएं देखी जाती है। अब इसमें और एक ध्यान में रखने वाली बात है, अगर हाथ की जीवन रेखा छोटी हो लेकिन ये जो हृदय रेखा और मस्तिष्क रेखा ये दोनों पूर्ण लंबाई में और निर्दोष हो तो भी व्यक्ति लंबी आयु तक जीता है, विशेषकर हृदय रेखा, क्योंकि ये जो हृदय रेखा होती है प्राचीन हस्तरेखा के अनुसार हृदय रेखा को आयु रेखा के तौर पे देखा जाता था, तो हृदय रेखा का निर्दोष और लंबी होना चाहिए। और अगर मस्तिष्क रेखा पूर्ण लंबाई में हो, जैसे मस्तिष्क रेखा ये पूर्ण लंबाई में हो और निर्दोष हो और साथ में व्यक्ति की अंगूठा भी मजबूत हो, तो ऐसे स्थिति में अगर व्यक्ति की जीवन रेखा बहुत छोटा भी हो तो भी व्यक्ति अपना मानसिक शक्ति के बलबूते और अपनी दृढ़ता पर जातक अपने निर्धारित आयु से काफ़ी ज़्यादा आयु तक जी जाता है। बस रेखा का निर्दोष होना चाहिए, ये रेखा, ये रेखा और हृदय रेखा, इन सब रेखा का निर्दोष होना चाहिए। तो किसी के हाथ में सिर्फ छोटी जीवन रेखा को देखकर ये कहना गलत होगा कि ऐसी व्यक्ति की आयु कम होना निश्चित है। हाँ, आयु कम रहने की संभावनाएं ज़रूर कही जा सकती है, लेकिन सिर्फ ये संभावनाएं कोई गारंटी नहीं, ऐसे व्यक्ति की आयु लंबी भी हो सकता है और होते हुए भी देखा जाता है। लेकिन ये बात ज़रूर है कि जिन व्यक्ति के हाथ में जीवन रेखा बहुत छोटी होती है ऐसे व्यक्ति में एक आयु के बाद जीवनी शक्ति में कमी आ जाता है, लेकिन हाथ की बाकी स्थिति भी ठीक हो तो ऐसे व्यक्ति लंबी आयु तक भी जीते हुए देखा जाता है। तो केवल छोटी जीवन रेखा ज़्यादा चिंता का विषय नहीं है, लेकिन उसके साथ और भी कुछ विशेष बुरा स्थिति बन जाए तो ये आयु के दृष्टि से अच्छा नहीं माना जाता। जैसे अगर छोटी जीवन रेखा के अंत में कोई क्रॉस का निशान बने या स्टार का निशान बन जाए या जीवन रेखा ही गोपुच के आकार में इस प्रकार से ख़त्म हो रहा हो, तो इस प्रकार की स्थिति बन जाने पर व्यक्ति की आयु कम हो सकता है। इसी प्रकार अगर छोटी जीवन रेखा के अंत में कोई आड़ी रेखा इस प्रकार से काट दे, इस प्रकार से आड़ी रेखा से कटी जाए, कट जाए, तो भी ऐसे स्थिति को अच्छा नहीं माना जाता। ऐसे व्यक्ति की आकस्मिक जीवन का अंत हो सकता है। इसी प्रकार छोटी जीवन रेखा के अंत में क्रॉस, स्टार या तिल का निशान होना भी ठीक नहीं माना जाता। ये आयु के दृष्टि से बुरा संकेतों को दर्शाता है। तो दोस्तों, छोटी जीवन रेखा के विषय में जिन जिन चीज़ों को विशेष तौर पर देखना चाहिए इसके बारे में हमने जानकारी दी। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर मेरे चैनल में नए हैं तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं ताकि मेरे नए वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके। तो इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।